अगर आप पेट्स को पसंद करते हो तो हमारे चैनल पेट इन्फो को सब्सक्राइब जरूर कीजिए आपका स्वागत है पेट इन्फो में और आज हम देखेंगे डॉग वर्सेस डॉकार 90 एपिसोड और इस एपिसोड में हम कॉकर स्पैनियल वर्सेस बीगल के बारे में जा सब्सक्राइब इस या गया था तब उनमें totally साथ अलग ब्रीड्स थी और इन ब्रीड्स में English Springer Spanial Cocker Spanial Clumber Spanial Sussex Wells Springer Spanial Field Spanial और Irish Water Spanial मोझूत थे और उस दोरान Springer Spanial और Cocker Spanial को एक ही टाइप के ब्रेड में गिना जाता था और बाद में趣 1892 में इंगलंड के कैनल क्लब ने उन्हें अलग-अलग टाइप के ब्रीड में माननेता दे दी। कॉकर स्पैनियल गंट टाइप की डॉक ब्रीड है, मतलब पहले इनका इस्तमाल शिकर को ट्रैक करने के लिए या उन्हें भार निकालने के लिए किया जाता था। कॉकर स्पैनियल का नाम उड़ कॉक बढ़ के उपर रखा गया है बीगल का ओरीजिन युनाटेट किंग्डम से है ये डॉक ब्रेट बहुत ही पुरानी है और ये डॉक्स हाउन टाइप के होते है बीगल को इंगलंड, फ्रांस और वेल्स के पेदल चलने वाले शिकारी इन डॉक्स को जुन में एक साथ ले जाकर रैबीट, वाइल्टीक और जैकल की शिकार करने इस्तमाल करते थे और आज हम जो बीगल घर में पालते हैं वो डॉक्स 19th century में डेवलप हुए थे एजिलिटी, ट्रैकिंग और वाजडोग होते हैं कॉकर स्पेनियल अच्छे वाजडोग और ट्रैकिंग के मामले में अच्छे होने के कारण इनका इस्तमाल पुलिस फोर्स में किया जाता है अगर आप फर्स टाइम ओनर हो तो आपके लिए डॉक ब्रेड अच्छी है कॉकर स्पेनियल फैमिली फ्रेंडली डॉक ब्रेड है वो रे डॉक्स, इंटेलिजन, प्लेफूल, क्वाइट, ठ्रेनेबल और फ्रेंडली होते है ये स्मॉल टू मीडियम साइज की डॉक ब्रेड है तो ये मीडियम साइज के घर में आसानी से रह सकते है कॉकर स्पेनियल को एट लिस्ट 30 तो 40 मिनिट तक एक्सरसाइज करवाना चाहिए वीगल डॉक्स स्मॉल साइज की डॉक ब्रेड है इनको आप छोटे घर में आसानी से रख सकते है Beagle Dogs छोटे आनिमल और छोटे बच्चों के साथ बहुती लवेबल होते है अगर आपको छोटा और एनर्जेटिक डॉक चाहिए तो ये डॉक चोईस आपके लिए बहुती अच्छी है Beagle बहुती सोशेल डॉक ब्रेड है और इनको फैमिली के साथ रहना ज्यादा पसंद है Beagle Dogs बहुती एनर्जेटिक और शरार्ती होते हैं अगर आपने इनको घर में अकेला छोड़ा तो ये हॉलिंग करते हैं या फिर घर की चीजों को नुकसान पहुचाते हैं Beagle Dogs एक्टि होने के कारण इनको बहुत पसंद है तो आप इनको डेली 30 मिनेट्स तक घूमाने ले जाइए Colors and Shading Cocker Spaniel Dog ब्लैक, ब्लैक & टैन, ब्लू रॉन, कोल्डन, लिवर और रेडिस कलर में पाए जाते हैं इनका हैर कोट लॉंग और सिल्की होता है और इनके पीट पर मीडम सॉफ्ट एर का कोट होता है Cocker Spaniel को ज़्यादा गुरूमिंग के चरूरत होती है इनको हपते में एट लिस 3-4 ताइम गुरूमिंग करवाना चाहिए इनका Shading Season 5-6 मन्त में आता है Beagle Dogs, Lemon White, Tri-Color, White & Tan, Chocolate Tri, White & Chocolate, Red Witten और Orange & White कलर्स में पाये जाते हैं Beagle Dogs का शॉर्ट कोट होने के कारण इनको गुरूमिंग करना और मेंटेन रखना आसन है और इनका Shading Season 8-9 मन्त में आता है Maintenance Cocker Spanel का Medical plus Food plus Grooming का खर्चा Per Year Average 15,000 से लेके 25,000 तक आता है Beagle का Medical plus Food plus Grooming का खर्चा Per Year Average 14,000 to 20,000 तक आता है Height Cocker Spanel के Average Height 14 to 17 inches होती है Beagle के Average Height 13 to 16 inches होती है Weight Cocker Spanel का Average Weight 12 to 16 kg तक होता है Beagle का Average Weight 10 to 12 kg तक होता है Liter Size Cocker Spanel की Liter Size Average 6 to 8 puppies होती है Beagle की Liter Size Average 4 to 10 puppies तक होती है Life Span Cocker Spanel का Life Span 12 to 15 years तक होता है Beagle Dog का Life Span 12 to 15 years तक होता है Price Cocker Spanel की Average Price Up to 20,000 है बीगल के एवरेश प्राइस 8,000 से लेके 19,000 तक है तो दोस्तो कैसा लगा अच्का डॉग वर्सेस डॉग का 79 एपिसोड अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाई और शेयर कीजिए और नीचे कमेंट करके पताए कि आपने इसमें से कौन से डॉग को चूज किया और हमारे चैनल पेटने इन्फो को सब्सक्राइब जरूर कीजिए